हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं मुकेश, आप सभी का स्वागत है आज के current affairs के पार्ट में। तो दोस्तों, आज का पार्ट शुरू करने से पहले कल जो सवाल आपसे मैंने पूछा था जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था, सबसे पहले उसको देख लेते हैं। तो क्या कहा गया है देखो इसमें, किस देश ने जी सेवन, जी हाँ जी सेवन में दक्षिण कोरिया को शामिल करने के प्रस्ताव पर आपत्ति जताई है? किस देश ने जी सेवन में दक्षिण कोरिया को शामिल करने के प्रस्ताव पर आपत्ति जताई है? तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि जी सेवन है क्या। तो जी सेवन जो देश की विकसित जो अर्थव्यवस्थाएं हैं, सबसे बड़ी सात अर्थव्यवस्थाएं हैं विश्व में जो विकसित हैं। कौन-कौन से देश आते हैं उसमें? एक आता है America, Britain, Japan, Canada, Germany, France और इटली। ये सात देशों का समूह कहलाता है जी सेवन। सात से स्पष्ट है कि सात देश हैं जी फोर ग्रुप, जो सात देशों का एक ऐसा ग्रुप है जो विश्व की सबसे विकसित अर्थव्यवस्था है। वो देशों में America, Britain, Japan, Canada, Germany, France और इटली आते हैं। तो इस जी सेवन में दक्षिण कोरिया को शामिल किए जाने का विरोध किस देश ने किया, इनमें से हमको वो आंसर बताना है। पहला ऑप्शन ए जापान, दूसरा बी नेपाल, ऑप्शन सी रूस, ऑप्शन डी पाकिस्तान। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जापान। जापान ने इसका विरोध किया। तो विरोध क्यों किया जापान ने, वो देख लेते हैं कि जापान कहता है कि दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया जो है चीन और उत्तर कोरिया से संबंधित जो अहम मुद्दे हैं उन पर एक अलग राय रखता है। केवल मात्र यही एक जापान का ये कारण है कि दक्षिण कोरिया को शामिल करने का इन्होंने प्रस्ताव पर आपत्ति जताई है। क्या कारण है कि चीन और अमेरिका के बीच में जो संबंधित जो अहम मुद्दे हैं उन पर दक्षिण कोरिया कुछ अलग ही राय रखता है, यानी कि उनसे संबंधित राय नहीं रखता। अगला सवाल देखते हैं। पहला सवाल आज के current affairs का पहला सवाल है। तो क्या कह रहा है देखो ये, किस राज्य में हाल ही में भारत का पहला कवक पार्क बना है? भारत में पहला कवक पार्क कहाँ बना है? अब कवक क्या है, एक प्रकार की वनस्पति ही है जो चट्टानों, दीवारों, पेड़ों के तनों और मिट्टियों पर पनपती है। तो इस ये कवक पार्क किस राज्य में बना है, ये हमारा सवाल है। तो देखो इसमें कौन-कौन से ऑप्शन दिए हुए हैं। Option A Manipur, option B Assam, option C Telangana, option D Uttarakhand. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उत्तराखंड। उत्तराखंड में भारत का पहला कवक पार्क बना है। दूसरा सवाल देखते हैं।
हाल ही में फुटबॉल खिलाड़ी, क्या नाम है, मारियो गोमेज ने फुटबॉल से संन्यास लिया है, वह किस देश से संबंधित हैं? Option A Germany, option B Australia, option C America, option D Japan. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए जर्मनी। तो ये फुटबॉलर जो है ये जर्मनी का है, क्या नाम है इसका, मारियो गोमेज। इन्होंने फुटबॉल से संन्यास लिया है। ये मारियो गोमेज जो है एक बहुत ही प्रसिद्ध स्ट्राइकर रहे हैं फुटबॉल में। इन्होंने फुटबॉल से संन्यास ले लिया है और ये जर्मनी के हैं, ये एक प्रसिद्ध स्ट्राइकर रहे हैं। आगे चलते हैं, सवाल नंबर तीन, हाल ही में किसे बेट पुरस्कार 2020 में मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया है? ये बेट पुरस्कार है, नाम है पुरस्कार का, जो किससे संबंधित है, मानवतावादी कार्यों से संबंधित है। तो मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो option A Rihanna, option B Taylor Swift, option C Beyonce, option D Mariah Carey. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी बियांसे, जिसे बेट पुरस्कार 2020 में मानवतावादी पुरस्कार से सम्मानित किया है। अब ये जो बियांसे जो हैं ये कौन हैं? ये एक बहुत बड़े पॉप स्टार हैं, पॉप सिंगर हैं ये। तो इन्होंने क्या है कि लंबे समय से परोपकारी कार्य कार्य किए हैं, जिनमें कोविड नाइन्टीन के नाइन्टीन जो कोरोना चल रहा है उससे संबंधित राहत कार्य भी इसमें शामिल किए गए हैं। तो इसलिए इन्हें ये मानवतावादी पुरस्कार मिला है। चौथा सवाल देखते हैं, किस राज्य सरकार ने हाल ही में किल कोरोना नामक अभियान शुरू किया है? अभियान का नाम क्या है? किल कोरोना। किस राज्य में शुरू किया है ये? Option A Maharashtra, option B Madhya Pradesh, option C Rajasthan, option D Punjab. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। तो किल कोरोना ये जो अभियान है इसके अंतर्गत क्या है, कोविड नाइन्टीन की रफ्तार को थामने के लिए ये अभियान चालू किया है। और ये अभियान कब से लागू हुआ है? एक जुलाई नाइनटीन, एक जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी से शुरू किया है ये। आगे चलते हैं, पांचवा सवाल, पीएम मोदी ने किस योजना के तहत गरीबों के लिए पौने दो लाख करोड़ रुपए का राहत पैकेज देने की घोषणा की है? ये हमारा सवाल है। रिपीट कर देता हूं मैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस योजना के तहत गरीबों के लिए पौने दो लाख करोड़ रुपए का पैकेज देने की घोषणा की है? ऑप्शन ए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री जनधन योजना, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री बीमा योजना, ऑप्शन डी प्रधानमंत्री गरीब विकास योजना।
तो इसका राइट आंसर है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत पीएम मोदी ने पौने दो लाख करोड़ रुपए का पैकेज देने की घोषणा की है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Food delivery platform, food delivery platform Swiggy, ये कंपनी का नाम है स्विगी जो फूड की डिलीवरी करती है, ने किस बैंक के साथ मिलकर डिजिटल वॉलेट स्विगी मिनी का लॉन्च किया है? किसका लॉन्च किया है? स्विगी मिनी। ये डिजिटल वॉलेट का नाम है स्विगी मिनी, लॉन्च किया है। सवाल रिपीट कर देता हूँ मैं। Food delivery platform Swiggy, food की डिलीवरी करती है ये कंपनी का नाम है स्विगी। इस स्विगी ने किस बैंक के साथ मिलकर digital digital wallet Swiggy mini launch किया है? डिजिटल वॉलेट का नाम क्या है? स्विगी मिनी। तो किस बैंक के साथ मिलकर किया है ये? ऑप्शन ए Bharatiya State Bank, option B Bank of Baroda, option C ICICI Bank, option D Yes Bank. तो इसका राइट आंसर है आईसीआईसीआई बैंक के साथ में मिलकर। तो इस डिजिटल वॉलेट जो है ये स्विगी मिनी के माध्यम से ग्राहक अब एक क्लिक करके ऑर्डर का पेमेंट कर सकते हैं इस वॉलेट के थ्रू, इसलिए इसका ये उद्देश्य है। सातवां सवाल हम देखते हैं। तो सातवां सवाल क्या क्या कह रहा है देखो, निम्न में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने, निम्न में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने पैकेजिंग में उपयोग आने वाली सभी सिंगल यूज प्लास्टिक को बंद करने की घोषणा की है? जी हाँ, इस कंपनी ने क्या घोषणा की है कि सिंगल यूज वाला जो भी प्लास्टिक है उसको बंद कर दिया जाएगा। तो क्या ऑप्शन दे रखा है? Option A Flipkart, option B Snapdeal, option C Amazon India, option D ShopClues. तो इसका राइट आंसर है अमेजॉन इंडिया। तो इस कंपनी ने क्या किया है? इस कंपनी ने इस वर्ष 100% प्लास्टिक मुक्त और बायोडिग्रेड पेपर टेप की पेशगी की है। यानी कि एक ऐसा पेपर टेप बना है जो 100% प्लास्टिक मुक्त है, बायोडिग्रेड है, मतलब उनको डिस्पोज भी किया जा सकता है और वो उसके यूज से जो प्रकृति को जो ये प्रदूषण होता है उसका भी खतरा नहीं है। अगला सवाल देखते हैं, आठवां सवाल, भारतीय मूल की किस अमेरिकी महिला को, भारतीय मूल की है किस अमेरिका महिला को राष्ट्रपति राष्ट्रपति पद के डेमोक्रेटिक उम्मीदवार के डिजिटल कैंपेन की चीफ नियुक्त किया है? जी हाँ, मैं सवाल रिपीट कर देता हूँ। भारतीय मूल की किस अमेरिकी महिला को राष्ट्रपति पद के डेमोक्रेटिक उम्मीदवार के डिजिटल कैंपेन की चीफ नियुक्त किया गया है? डिजिटल कैंपेन एक आ, सोशल मीडिया पे या नेट के माध्यम से कैंपेन करने को कहा गया है। तो कौन है इनमें?
A Suman Verma, B Megharaj, C Manisha Koirala, D Manisha Sharma. तो इसका राइट आंसर है बी मेघाराज। इसको डिजिटल कैंपेन की चीफ नियुक्त किया गया है। नवा सवाल देखते हैं। भारत का कौन सा आईआईटी संस्थान दुनिया में ऑनलाइन डिग्री कराने वाला पहला इंस्टीट्यूट बन गया है? जी हाँ, बहुत अच्छा सवाल है ये। भारत का कौन सा आईआईटी संस्थान दुनिया में ऑनलाइन डिग्री कराने वाला पहला इंस्टीट्यूट बन गया है? Option A IIT Delhi, option B IIT Mumbai, option C IIT Chennai, option D IIT Madras. तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी आईआईटी मद्रास। अब आईआईटी मद्रास जो है उन्होंने जो ये ऑनलाइन डिग्री प्रदान करने वाला संस्था का दर्जा हासिल किया है, उसके अंतर्गत क्या होता है तो हाल ही में आईआईटी मद्रास ने डेटा विज्ञान प्रोग्राम प्रोग्रामिंग डिप्लोमा और बीएससी का प्रोग्राम शुरू किया है, जहां पर कोई एज लिमिट नहीं है, एज की कोई सीमा नहीं है। तो अच्छा प्रयास है, अच्छा कदम है। अगला सवाल देखते हैं। भारत सरकार ने हाल ही में कितने चाइनीज ऐप को देश में बैन कर दिया गया है? तो ये I think सभी को आना चाहिए सवाल और सभी को आता भी है, मैं सोच जहाँ तक सोचता हूँ। पहला ऑप्शन है बाईस, ऑप्शन बी चौवालीस, ऑप्शन सी उनसठ, ऑप्शन डी चौरासी। तो इसका राइट आंसर जैसा कि आप बता रहे हो उनसठ। इन उनसठ ऐप में टिकटॉक जैसी ऐप भी शामिल है। अब आज का जो सवाल मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ उसको सुनिएगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में डालना है। जी हाँ, तो ये है आज का जो सवाल मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ। एक जुलाई को भारत के किस बैंक का स्थापना दिवस मनाया जाता है? जी हाँ, एक जुलाई को भारत के किस बैंक का स्थापना दिवस मनाया जाता है? Option A SBI, option B RBI, option C bank of Baroda, option D Yes bank. इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में नीचे लिखना है। और इसका जो current affairs का जो पार्ट है इसका पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दिया है, आप वहाँ से भी इसके पीडीएफ को देख सकते हो और वहाँ से पढ़ सकते हो। तो दोस्तों आज के अंक में इतना ही है। लाइक करो हमारे इस वीडियो को, शेयर करो तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हम आपको इसी प्रकार रोज़ नए-नए इन इंफॉर्मेटिव वीडियो लाते रहें। मिलते हैं कल के अंक में, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद, नमस्कार।